नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Minakshi Singh, आप सभी का मेरे channel doctor Meenakshi homeopathic consultant पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि यदि आपके जोड़ों में दर्द रहता है, आप चलते फिरते हैं तो भी दर्द होता है, रात में सोने जाते हैं तो दर्द होता है, या फिर आपको चोट लग गई थी, कोई पुरानी चोट लगी है उसकी वजह से आपकी हड्डियों में दर्द रहता है, तो इसके लिए आप कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, कौन सी मेडिसिन आपके लिए बेस्ट रहेगी। तो symptoms के अकॉर्डिंग मैं आपको मेडिसिन बताऊंगी कि कौन सी मेडिसिन में क्या-क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। वैसे मैंने अपना वीडियो बना रखा है इस पर कि अगर आपके joints में पेन है, आपको रूमेटॉइड अर्थराइटिस है या ऑस्टियोआर्थराइटिस है, तो आपको कौन सी मेडिसिन यूज़ करनी है। ये आपको हर तरह के joints pain के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन बता रही हूँ कि किसी भी तरह का जोड़ों का दर्द हो तो आप उसमें इन मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे कि जब मैं अपना अगला वीडियो अपलोड करूं तो इसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच सके। तो स्टार्ट करते हैं। joints pain, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बहुत ज़्यादा पेनफुल रहता है। joints pain किसी भी वजह से हो सकता है, चाहे आपको इंजरी की वजह से हो, रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो, ऑस्टियोमैलेशिया हो, आपकी हड्डियां कमज़ोर हो गई हों अंदर से, उनमें जैसे जानते हैं ऑस्टियोपोरोसिस की हड्डियों में छेद होने लग जाता है, या फिर आपकी जो हड्डियां हैं, जो दो बोन हैं उनके बीच में जो पानी होता है वो कम हो गया हो joints के बीच में, हर तरह के केस में बहुत ही अच्छा रोल है इसका। आप इन मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं अपने symptoms के अकॉर्डिंग कि आपको जैसे आपके लक्षण दिखें उस बेस पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको नहीं कुछ समझ में आ रहा आप मुझसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं, या आप मुझे मैसेज भी करके पता कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। तो joints pain के लिए जो बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन हैं मैं आपको बताने जा रही हूँ, उसमें सबसे पहली मेडिसिन है लेडम पॉल। लेडम पॉल बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है अगर आपको joints में पेन हो रहा हो, खासकर तब जब आपके symptoms जो है मीन्स की जो दर्द है वो नीचे से यानी पैरों से स्टार्ट हो करके और ऊपर की तरफ रेडिएट हो रहा है, ऊपर की तरफ आता है, तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसमें क्या होगा, जो joints है आपके उनमें बहुत ज़्यादा पेन मिलेगा, साथ ही साथ सूजन मिलेगी। सूजन होने के साथ साथ आपके जोड़ों में आप देखेंगे कि गांठें भी महसूस हो सकती हैं, लेकिन आपको joints में रेडनेस बिल्कुल नहीं मिलेगा, लालिमा बिल्कुल नहीं होगी। अगर ऐसे लक्षण है तो लेडम पॉल आपके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और एक मेन सिम्टम इसमें क्या है कि जो मरीज होगा उसको ठंडे पानी में पैर रख करके उसके joints में आराम मिलता है, या फिर ठंडी चीज़ों से जैसे वो सिकाई करेगा ठंडी चीज़ से, पैरों को खुला रख करके सोएगा, तब उसको रिलीफ मिलेगा। जबकि नॉर्मली देखा जाएगा कि वात रोग यानी हड्डी से संबंधित कोई अगर डिजीज़ है तो उसमें मरीज को गर्मी से आराम मिलता है, लेकिन इस केस में उल्टा है। अगर आप देखते हैं कि आपको या आपके किसी रिलेटिव को, फ्रेंड को इस तरह से कोई लक्षण है कि उसको ठंडे पानी में पैर रखने से आराम मिल रहा है या ठंडी चीज़ से सिकाई करने से आराम मिल रहा है, तो लेडम पॉल बहुत ही इफ़ेक्टिव है। लेडम पॉल को आप थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। थर्टी पोटेंसी में आपको इस मेडिसिन की दो दो बूंद सुबह, दोपहर, शाम दिन में तीन बार लेना है। और यदि आप ग्लोब्यूल्स में ले रहे हैं तो इस मेडिसिन की चार चार ग्लोब्यूल सुबह, दोपहर, शाम दिन में तीन बार आप चूज़ करके खाएं, आपको आराम ज़रूरी मिलेगा। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं जो कि है Kalmia latifolia. Kalmia भी इसके लिए बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है, बट इसमें जो लक्षण है वो लेडम पॉल से जस्ट अपोजिट है। जैसे लेडम पॉल में मैंने आपको बताया कि जो लक्षण है वो नीचे से ऊपर की तरफ आएंगे। हाँ, लेडम पॉल का एक मेन सिम्टम मैं मुझसे मिस हो गया जो कि नहीं बताया आपको मैंने। इसमें जो मरीज होगा उसको जो दर्द होगा वो क्रॉस वाइज होता है। क्रॉस वाइज मीन्स कि अगर उसको कूल्हे में दर्द हो रहा है, दाहिने साइड कूल्हे में दर्द हो रहा है तो बाएं साइड कंधे में भी होगा। इस तरह से मतलब कि अगर दाहिने साइड हो रहा है तो बाएं साइड में होगा, बाएं साइड है तो दाहिने साइड भी होगा। इस तरह से भी लक्षण दिखाई पड़ते हैं। तो जैसे कि मैं लैटिफोलिया में बता रही हूँ कि इससे जस्ट अपोजिट है। इसमें जो सिम्टम है वो ऊपर से नीचे तक रेडिएट होते हैं। मीन्स कि ऊपर के अंग से आप जैसे कंधों से स्टार्ट हुआ, कंधों से हाथ में गया, हाथों से कूल्हे में गया, पैरों में गया, इस तरह से symptoms रेडिएट होते हैं। एक जगह से दूसरी जगह में जाने पर या फिर हरकत करने पर जो दर्द होगा वो असहनीय होगा, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और साथ ही साथ अगर आपको वात रोग है, वात रोग के साथ आप देखते हैं कि कई लोगों को हार्ट से भी संबंधित परेशानियां हो जाती हैं, तो अगर ऐसे लक्षण है तो भी कैलमिया जो है बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। कैलमिया जो है आपको थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है। दो दो बूंद इस मेडिसिन का यूज़ करें सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार। और अगर ग्लोब्यूल्स में ले रहे हैं तो ग्लोब्यूल्स में भी आपको इसकी चार चार गोलियां लेनी है सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं जो कि है Bryonia. Bryonia alba बहुत ही इफेक्टिव है अगर किसी भी तरह का जॉइंट से रिलेटेड कंप्लेन है, आपका joint pain है। Bryonia में क्या होगा कि जो मरीज है उसको गर्मी से अगर आराम मिल रहा है, हरकत से चलने फिरने से राहत मिल रही है, तो ये उसके लिए बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन है। नॉर्मली क्या है, जो Bryonia मेडिसिन है, अगर कोई और लक्षण है, मीन्स आपको सर्दी जुकाम है या कोई और परेशानी है, तो उसमें क्या होगा कि जो मरीज है उसको लेटने से आराम मिलेगा, मीन्स रेस्ट करने से आराम मिलेगा और हरकत से उसके जो कंप्लेन है वो बढ़ जाएगी। लेकिन गठिया के केस में या joint pain के केस में बिल्कुल अपोजिट है। गठिया के केस में जो मरीज है उसको गर्मी से राहत मिलेगा और साथ ही साथ हरकत करने से, चलने फिरने से भी आराम मिलेगा। अगर आप में ऐसे लक्षण हैं और साथ ही साथ रात में आपकी परेशानी बढ़ जाती है, दर्द बढ़ जाता है, तो आप Bryonia यूज़ कर सकते हैं। Bryonia को भी थर्टी पोटेंसी में यूज़ करें, दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम। और अगर आप ग्लोब्यूल्स यूज़ कर रहे हैं तो इस मेडिसिन की आपको चार चार ग्लोब्यूल्स यानी गोली लेनी है और उसको चूज़ करके दिन में तीन बार खाना है। अगली मेडिसिन की बात करते हैं जो कि है Rhus tox. Rhus tox भी बहुत ही यूज़फुल और बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको इस तरह के लक्षण मिल रहे हैं कि जब आप उठते हैं, जैसे आप बिस्तर पे बैठे हैं, आप उठे और उठने के बाद आपको असहनीय दर्द हुआ, जब आप फर्स्ट स्टेप रखते हैं, मीन्स पहला कदम बढ़ाते हैं, दूसरा बढ़ाते हैं, तो बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बहुत तकलीफ़ होती है कि अब चला नहीं जाएगा। लेकिन आप जब लगातार वॉकिंग करने लग जाएंगे, टहलने लग जाएंगे, तो आपको आपके दर्द में आराम मिलेगा। अगर ऐसे लक्षण हैं तो Rhus tox बहुत ही इफ़ेक्टिव है आपके लिए। जैसा कि आपने सुना होगा कि अक्सर बोलते हुए कि बैठने से दर्द बढ़ जा रहा है और चलने लग जा रहे हैं, चलते फिरते रह रहे हैं, काम करते रह रहे हैं तो थोड़ा सा आराम लग रहा है। तो ऐसा अगर कोई बोलता है तो उसके लिए Rhus tox बहुत ही सूटेबल मेडिसिन है। इस मेडिसिन की आपको थर्टी पोटेंसी यूज़ करनी है, दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम। और साथ ही साथ अगर आप ग्लोब्यूल्स में ले रहे हैं तो आप चार चार गोली सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं जो कि है Actea spicata. Actea जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। कब इफ़ेक्टिव है? अगर आपके स्मॉल joints में पेन हो रहा है, मीन्स आपके जो छोटे छोटे पोर्स हैं, joints हैं, इनमें पेन हो रहा है, आपके रिस्ट जॉइंट है इसमें पेन हो रहा है, एक टीयरिंग टाइप का पेन हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा असहनीय दर्द हो रहा है, तो Actea spicata जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इस मेडिसिन की भी आपको थर्टी पोटेंसी लेनी है। थर्टी पोटेंसी में इस मेडिसिन को आपको दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार यूज़ करना है और ग्लोब्यूल्स में चार चार गोली सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार चूज़ करके खाना है। अगली मेडिसिन जो कि है सिम्फाइटम। सिम्फाइटम अगर आपको बोन्स में किसी तरह की इंजरी है, उस वजह से आपको दर्द हो रहा है, फ्रैक्चर होने के बाद अगर आपकी हड्डी सही से नहीं जुड़ी है तो भी आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। सिम्फाइटम को मदर टिंचर फॉर्म में यूज़ करना है आपको। मदर टिंचर फॉर्म में सुबह दोपहर शाम इसकी 10-10 बूंद आपको लेनी है। आपको वन फोर्थ कप पानी लेना है। उस पानी में इस मेडिसिन की 10-10 बूंद डाल करके सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार आप पिए तो आप देखेंगे आपको जो बोन में जो परेशानी है, आपको दर्द जो महसूस हो रहा है, हड्डी आपकी सही से नहीं जुड़ी है उसकी वजह से दर्द हो रहा है, तो उसमें भी आपका जो सिम्टम है वो धीरे धीरे कवर कर लेगा, आपको आराम दिलाएगा। इस मेडिसिन को आप यूज़ कर सकते हैं अगर ऐसे लक्षण है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। और इसके अलावा एक नेक्स्ट मेडिसिन है जो कि बहुत ही अच्छी है, रूटा। रूटा आपको बोन से संबंधित, अगर बोन में पेन हो रहा है, बोन में चोट लग गई है, आपको सर्दी गर्मी की वजह से अगर जो दर्द होता है, जैसे ठंडियाँ आ जाती हैं तो भी आपको दर्द शुरू हो गया है, तो उसमें भी बहुत ही अच्छा इसका रोल है। और ख़ासकर जब हड्डी में चोट लग जाए, चोट लगने के बाद से जो दर्द होता है उसमें भी रूटा बहुत ही अच्छी। जैसे एक्सीडेंटल है, आपको मसल्स में, बोन्स में इंजरी हुई है तो बोन इंजरी के लिए रूटा बहुत ही अच्छी है। रूटा को थर्टी पोटेंसी में यूज़ करें, दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम, दिन में तीन बार यूज़ करें। और साथ ही साथ अगर आप ग्लोब्यूल्स में दे रहे हैं तो चार चार गोली सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार यूज़ कर सकते हैं। तो ये तो बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन मैंने आपको बताई। अगर आपको जॉइंट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो आप symptoms के अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप मुझसे भी पूछ सकते हैं। तो मुझसे अपॉइंटमेंट लेने के लिए नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जा कर के आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और साथ ही साथ मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में जो भी आपकी प्रॉब्लम है आप लिख दीजिए, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगी। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आपको आगे भी इसी तरह से अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लेके आती रहूँ, जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अगर आपको कुछ क्वेरी है, मीन्स कि आपको कुछ पूछना है मुझसे या फिर आप मुझे कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो आप वो भी बता सकते हैं मुझे कि मैं किस तरह से अपने वीडियो को इम्प्रूव कर सकती हूँ कि आपके लिए सूटेबल रहे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.